Akshay Narayan Pareek, assistant professor sociology, government college Bundi. एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूँ राजकीय महाविद्यालय बूंदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। प्यारे विद्यार्थियों, आज का ये वीडियो बीए फर्स्ट ईयर के विद्यार्थियों के लिए है, जो कि पेपर सेकंड Indian society भारतीय समाज से संबंधित है, जिसके अंतर्गत हम लोग धार्मिक विश्वास और व्यवहारों की बात करेंगे। जब हम लोगों ने ऐतिहासिक अंतःस्थापित विविधताओं में भाषा, जाति और भारतीय समाज में विविधता में एकता का अध्ययन किया था, उसके पश्चात अब हम लोग जो धार्मिक विश्वास और व्यवहार हैं उनके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे और यह जानने का प्रयास करेंगे कि धर्म क्या है, धर्म कैसे समाज पर प्रभाव डालता है और किस प्रकार से समाज धर्म द्वारा प्रभावित होता है। साथ ही धर्म की क्या अर्थ परिभाषा है, क्या विशेषताएं हैं और विभिन्न धर्मों के बारे में अलग-अलग वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारा भारत देश है, हमारा जो राष्ट्र है, वो एक प्राचीनतम संस्कृति और सभ्यता को लिए हुए है और यहाँ अनेक धर्मों का उद्भव हुआ है, प्रसार हुआ है और प्रभाव रहा है और निरंतर रूप से हम देखेंगे कि जो भारतीय संस्कृति है वो अक्षुण्य रही है। और जहाँ पे भारतीय समाज के प्रत्येक क्षेत्र में, चाहे वो दर्शन हो, साहित्य हो, कला हो, प्रशासन हो, राजनीति हो, आर्थिक क्षेत्र हो आदि सभी क्षेत्रों को प्रभावित एवं परिवर्तित किया है। और इन सभी के अंतर्गत वर्ण, आश्रम, विवाह, स्त्री की जो परिस्थिति भूमिका है वो आदि को सक्रिय रूप से प्रभावित किया है। तो यदि हम कंक्लूजन के रूप में देखें, निष्कर्ष रूप में देखें, तो हम देखते हैं कि जो भारतीय समाज है उसको जानने से पूर्व समाज में जो विभिन्न धार्मिक ऐतिहासिक विविधताएं हैं उनको जानना आवश्यक होता है कि धर्म के आधार पर किस प्रकार से समाज विभिन्न भागों में विभक्त है और किस प्रकार से धर्म समाज को प्रभावित करता है। तो जो भारतीय समाज है, भारतीय जो राष्ट्र है, वो एक विलक्षण समाज है और यहाँ का जो कर्तव्य है, हम देखते हैं कि भारत के समाज और इसमें व्याप्त जो विभिन्न धर्म हैं वो भली भांति से हम लोग उससे परिचित हों और जिससे वर्तमान में जो समस्याएं हैं उनको जानकर उनके निवारण का प्रयास कर सकें। इसलिए धर्म और विश्वास बहुत ही <coughs> इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इम्पोर्टेंट अपना महत्व रखते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हम लोग धर्म की अर्थ और परिभाषा। यदि हम धर्म का शाब्दिक अर्थ देखें या ऊपर ऊपर से धर्म की व्युत्पत्ति देखें तो हम देखेंगे हम देखेंगे कि जो धर्म शब्द है उसकी उत्पत्ति संस्कृत भाषा के दृढ़ शब्द से मानी गई है, जिसका अर्थ है धारण करना, अर्थात धारण करने से धर्म शब्द की व्युत्पत्ति हुई है। तो धारण करने वाले जो तत्व हैं उनको धर्म कहा गया है। और वेदों में यदि धर्म शब्द का प्रयोग देखें हम लोग तो धार्मिक क्रिया करने से जो अर्जित गुण के अर्थ में हुआ है कि व्यक्ति जो धार्मिक क्रिया करने के फलस्वरूप जो उसको गुण प्राप्त होते हैं, वो गुणों का अर्जन करता है, वो धर्म के अंतर्गत आता है। और सात्विक गुणों को धारण करना धर्म कहलाता है। अच्छे गुणों को, सात्विक गुणों को धारण करना धर्म के अंतर्गत आता है। सभी जीवों के प्रति दया रखना, <coughs> लोक कल्याणकारी कार्य करना, ये सभी धर्म हमें सिखाता है। अब यदि परिभाषाएँ देखें तो मेलनोस्की कहते हैं कि धर्म क्रिया का एक तरीका है और साथ ही विश्वासों की एक व्यवस्था भी, और धर्म एक समाजशास्त्रीय घटना के साथ साथ व्यक्तिगत अनुभव भी है। यदि धर्म की हम विस्तृत परिभाषा देखेंगे तो धर्म समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से तो है ही, लेकिन साथ ही साथ धर्म एक व्यक्तिगत अनुभव भी होता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने अनुसार धार्मिक क्रियाएँ करने के लिए स्वतंत्र होता है और धार्मिक क्रियाएँ करता है। जॉनसन कहते हैं कि धर्म कम या अधिक मात्रा में अलौकिक शक्तियों, तत्वों तथा आत्मा से संबंधित विश्वासों और आचरणों की एक संगठित व्यवस्था है। यदि हम कहीं भी धर्म की परिभाषा देखेंगे, धर्म को परिभाषित करेंगे, तो हम इसके अंतर्गत अलौकिक शक्तियों में विश्वास, उससे संबंधित तत्व, आत्मा और परमात्मा की बात अवश्य करते हैं। तो इन सब की जो संगठित व्यवस्था है, इन सब की जब जो एक पूरी प्रोसेस है, एक पूरी प्रक्रिया है, वो धर्म के अंतर्गत आती है। हॉबल ने कहा है, धर्म अलौकिक शक्ति में विश्वास पर आधारित है, जिसमें आत्मावाद और मानववाद दोनों सम्मिलित है। हॉबल ने भी वही अलौकिक शक्ति में विश्वास विश्वास पर धर्म की बात कही है। तो कहने का तात्पर्य है, <coughs> धर्म के अंतर्गत अलौकिक शक्ति में विश्वास, आत्मा परमात्मा, इन सभी की बात की जाती है और इनको संबंधित किया जाता है व्यक्तिगत अनुभवों से, या ये कहें कि जो समाजशास्त्र के जो अनुभव, समाजशास्त्रीय अनुभव है या सामाजिक अनुभव है, उसके अंतर्गत इनको शामिल किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे जो हिंदू धर्म है उसके धर्म के विश्वास और व्यवहार क्या-क्या हैं, कि हिंदू धर्म के अंतर्गत हम लोग किन-किन चीज़ों को शामिल करते हैं और हिंदू धर्म के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले है जो हिंदू धर्म है वो अर्चना, आराधना, पूजा आदि करने के लिए हम हिंदू धर्म में स्वतंत्र होते हैं। और जो भारत देश है उस वो हमेशा से धर्म प्रधान देश रहा है, जिसमें अनेक धर्म परंपराएँ उदित होती रही है। और जो हिंदू धर्म है वो यहाँ का प्राचीनतम धर्म है और इसका जो उद्गम है, इसका जो उत्पत्ति है, वो ऋग्वेद से मानी जाती है। तो जब ऋग्वेद के समय में जब ये धर्म सबसे पहले अस्तित्व में आया, तब ये आर्य धर्म के नाम से जाना जाता था और इस धर्म को मानने वाले आर्य कहलाते थे। <clears throat> अब सबसे पहले ये देखेंगे हम लोग कि यदि हिंदू धर्म की हम बात कहेंगे तो हिंदू को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं, कैसे हम कह सकते हैं कि तो ये है कि जो भारत का हिंदू निवासी हिंदू और हिंदू धर्म उसके उसको मानने वाला हिंदू धर्म का सदस्य हुआ। तो जो अगर यदि हम भौगोलिक दृष्टि से देखें तो सिंधु नदी जो है उसके उद्गम स्थान से लेकर हिंद महासागर तक संपूर्ण भारत भूमि, जिसमें जो पवित्र भूमि है वह हिंदू कहलाता है और वह धर्म हिंदू धर्म अथवा हिंदुत्व कहलाता है। अब हम लोग हिंदू धर्म के विश्वास और व्यवहारों की बातें करेंगे कि हिंदू धर्म के अंतर्गत कौन-कौन से विश्वास हैं, या ये कहें कि हिंदू धर्म की कौन-कौन सी विशेषताओं को हम इसके अंतर्गत सम्मिलित कर सकते हैं। पहला है सनातनता। सनातन का आशय है, या हिंदू धर्म का कोई प्रवर्तक तो हम नहीं कह सकते कि कोई पर्टिकुलर प्रवर्तक हुआ हो, परंतु अनादिकाल से इसका जो विकास हुआ है वह अक्षुण्ण रूप से होता आ रहा है और इसे सनातन धर्म कहा जा सकता है। तो यदि हम कहें कि एक, किसी एक व्यक्ति के द्वारा हिंदू धर्म की उत्पत्ति या हिंदू धर्म का नामकरण नहीं हुआ है, परंतु यह जो सनातनता है इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत हम कहते हैं कि श्रुति स्मृति के आधार पर यदि धर्म की प्राचीनता को बताएँ तो इस प्राचीन विशेषता के कारण इस धर्म में अनेक अनेक बाह्य तत्वों को अपने अंदर समेट लिया है। जो हिंदू धर्म है ये इतना प्राचीन है कि जैसे अन्य संस्कृतियाँ, जैसे जैसे अन्य धर्म या संस्कृतियाँ आई, वो इसमें घुलती मिलती गई या इन इन सबको एकाकार करने में हिंदू धर्म की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। अनेक युग परिवर्तित हुए और परंतु यह धर्म अपने पथ से विचलित नहीं हुआ, चाहे बाह्य आक्रमण हो, अनेक आंदोलन हो, वे सब मिलकर भी इसका जो मूल रूप है, इसलिए इसका जो मूल रूप है ये सनातन संस्कृति पर आधारित है, यह वेद वेद पुराणों पर आधारित है। तो इन सब के होते हुए इसकी सनातनता लगातार बनी हुई है। दूसरा है फेथ इन गॉड, ईश्वर में विश्वास। यदि हम हिंदू धर्म के बेसिक चीज़ के पीछे जाएँ या मूल तत्व के पीछे जाएँ तो जो हिंदू धर्म है उसके अंतर्गत यह स्वीकार किया जाता है कि ये जो दृश्यमान जगत है, या ये कहें कि ये जो हमें दिखाई देता है जो जगत, उसकी विविधता के पीछे एक आध्यात्मिक एकता अवश्य होती है। चाहे उसे ईश्वर कहें, चाहे उसे प्रकृति कहें, चाहे उसे अनेक नामों से हम जानते हैं, परंतु जो ये जो संपूर्ण आध्यात्मिकता है जो ईश्वर द्वारा संचालित होती है और वही उसको बनाने वाला है और सारा संसार उसमें मोतियों की माला के समान पिरोए हुए है उसने। क्यों ऐसा ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि यदि हम जो दिखाई देता है उस पर गौर नहीं करके जो उसके पीछे की धारणा और भावना है, क्योंकि इतना प्राचीन धर्म, इतनी प्राचीन संस्कृति जो कि इतनी संस्कृतियों को अपने आप में समेटे हुए है, इतनी संस्कृति को अपने आप में समेट कर और उसके बावजूद अपने आप को अक्षुण्य बनाए हुए है, तो इसके पीछे कोई कारण अवश्य है। इसलिए इस धर्म में, हिंदू धर्म में ईश्वर की जो सत्ता है, ईश्वर की जो बनाई हुई प्रकृति है, <coughs> सॉरी, उस पर विश्वास किया जाता है। तो पहला है सनातनता, दूसरा है ईश्वर में विश्वास, तीसरा है आध्यात्मिकता। अब यदि हिंदू धर्म की बात करें तो इसकी एक मौलिक विशेषता या मौलिक तत्व इसकी आध्यात्मिकता भी है। प्रत्येक हिंदू ईश्वर के आध्यात्मिक स्वरूप को स्वीकार करता है, चाहे वो किसी भी रूप में स्वीकार करे। सभी को वो जो परम सत्ता है उसकी संपूर्णता पर पूर्ण विश्वास होता है। <coughs> तो सत, चित्त और आनंद, ये तीन उस आध्यात्मिक सत्ता के पक्ष होते हैं जो जो संपूर्ण ऐसा स्वरूप है और व्यक्ति सदैव उस आध्यात्मिकता को ईश्वरीय रूप में अनुभूति करने के लिए प्रेरित होता है। अर्थात जो यहाँ का जीवन दर्शन है, हिंदुओं का जीवन दर्शन है, वो आध्यात्मिक है एवं आध्यात्मिकता से प्रेरित है और आध्यात्मिकता की तरफ ही आचरण करता है। फोर्थ है थ्योरी ऑफ कर्मा, कर्म का सिद्धांत। अब यदि हिंदू धर्म के सिद्धांत की हम बात करें तो हिंदू धर्म कर्म के सिद्धांत में विश्वास करता है। चाहे कोई भी शुभ शुभ कार्य हो <coughs> या कोई अशुभ कार्य होता है, तो यह माना जाता है कि व्यक्ति को अपने कर्मों के अनुसार इसी संसार में यहीं पर रहकर उन सभी कर्मों को भोगना होता है। इसके अंतर्गत जब हम पुनर्जन्म की आगे बात करेंगे तो कर्म के अनुसार व्यक्ति को अपने अच्छे बुरे कार्य के लिए जो कष्ट हैं या जो सुविधाएँ हैं वो यहीं पे भोगनी होती है। कर्म ही व्यक्ति के जीवन को नियंत्रित रखता है। मनुष्य जो होता है वो अपने भाग्य का निर्माता स्वयं होता है। वह जैसे कर्म करेगा उसी प्रकार से उसको समाज में रहकर अपनी भूमिका निभानी होगी और उसी अनुसार उसकी परिस्थिति का निर्धारण होगा। अर्थात उसका जो स्टेटस है, उसकी जो परिस्थिति है, वो उसी अनुसार निर्धारित होगी जिस अनुसार वह इस समाज में रहकर कर्म करेगा।
तो हिंदू हिंदू धर्म के अंतर्गत कर्म को महत्व दिया जाता है। अगला है पुनर्जन्म का सिद्धांत। अब यदि पुनर्जन्म की बात करें तो जो कर्मवाद का सिद्धांत है या कर्म का सिद्धांत है, यह उसी पर आधारित है और <clears throat> व्यक्ति का जो पुनर्जन्म है वो कर्मवाद के आधार पर ही होता है। जो व्यक्ति शुभ कर्म करता है उसका फल उसको उसी अनुसार पुनर्जन्म में भोगना पड़ता है। अतः जो पुनर्जन्म का सिद्धांत है उसके अनुसार जो योनि वर्तमान जन्म में प्राप्त हुई है उसका कारण हमारे पूर्व जन्मों के फल होते हैं, ऐसा हिंदू धर्म में माना जाता है। तो हिंदू धर्म कर्म और पुनर्जन्म के सिद्धांत पर कार्य करता है या उनको मानता है। क्यों? क्योंकि कर्म के आधार पर वर्तमान में जो कर्म है उनका प्रभाव आने वाले जीवन पर और वर्तमान में जो जो जीवन चल रहा है उस वो जो प्रभावित है वो पुराने जो कर्म है, पुराने जीवन के जो कर्म हैं उन पर आधारित होता है। और हिंदू धर्म में ये मान्यता पुनर्जन्म के सिद्धांत की मान्यता पाई जाती है। अगला है मोक्ष का सिद्धांत। यदि बात करें तो चारों जो पुरुषार्थ बताए गए हैं उन चारों में मोक्ष को सर्वोच्च या ये कहें कि मोक्ष को सर्वोच्च लक्ष्य बताया गया है। और हिंदू धर्म के अनुसार जो मानवीय आत्मा है वो जो ये भव सागर है, ये कहें कि भव बंधन है, या ये कहें कि जो ये संसार रूपी जो संपूर्ण माया जाल है, इससे मुक्त होने के लिए जो हमारा हिंदू धर्म का जो अंतिम ध्येय है, अंतिम लक्ष्य है, वो मोक्ष का, मोक्ष की प्राप्ति ही है। इसके अनुसार धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों ही पुरुषार्थ हैं जिनमें अंतिम परिणति है, अंतिम लक्ष्य है, अंतिम उद्देश्य है, वो मोक्ष की प्राप्ति ही होता है। मोक्ष प्राप्ति के लिए ही व्यक्ति कर्मवाद के सिद्धांत पर पुनर् पुनर्जन्म के सिद्धांत को लागू करता है। यदि व्यक्ति के कर्म अच्छे होंगे तो उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी और उसे इस जीवन मृत्यु के चक्र से छुटकारा मिल जाएगा। ये ऐसी हिंदू धर्म में मान्यता होती है। अगला है ऋत नियम। यदि हिंदू धर्म में देखें तो जो वेदों के आधार पर जो ऋत नियम है वो हिंदू धर्म का विश्वास होता है। जो ऋत शब्द है, ऋत शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है नैतिक, और वैदिक अर्थ में जो ऋत शब्द है वो सूर्य या चंद्र आदि की की नियता को कहा जाता है। तो जैसे जगत के जो ये सभी पदार्थ हैं, बाह्य पदार्थ सूर्य चंद्र आदि, ये ऋत नियम के आधार पर संचालित होते हैं अर्थात नैतिक नियम के आधार पर संचालित होते हैं, और इनकी जो व्यवस्था है वो भी इस ऋत नियम के आधार पर ही टिकी है। अर्थ कहने का तात्पर्य है कि यह जो जगत है उसकी नैतिक व्यवस्था में आबद्ध होता है और यह नैतिक नियम ही धर्म कहलाते हैं। सभी जो श्रेष्ठ जन हैं, सभी श्रेष्ठ व्यक्ति हैं, इन नैतिक नियमों का व्यवहार में पालन करते हैं और <coughs> इसी आधार पर अधर्म की पर धर्म की विजय होती दिखाई देती है। अर्थात नैतिकता के नियम को भी इसके अंतर्गत सर्वोपरि माना गया है।
अगला है वर्णाश्रम व्यवस्था। यदि बात करें हिंदू धर्म में तो वर्णों की व्यवस्था भी की गई है और <coughs> जो सॉरी जो चार वर्ण बताए गए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, उनको भी कर्मों के आधार पर ही निर्धारित किया गया है, जो कि हम हम लोग आगे वाले चैप्टर्स में हम लोग पढ़ेंगे। अगला है विविधता में एकता। जब हम आ, हमने इस चैप्टर को प्रारंभ किया था या ये कहें कि इस पूरी बुक को प्रारंभ किया था तो सबसे पहले हमने भारत में विविधता में एकता की बात की थी। तो जो हिंदू धर्म है उसके वो भी हिंदू धर्म के अंतर्गत अनेक संप्रदाय, विचारधाराएँ, रीति रिवाज आदि सभी पाए जाते हैं और सभी का देखने का नज़रिया, सभी का दृष्टिकोण पृथक पृथक होता है। इसके बावजूद हिंदू धर्म के अंतर्गत विविधता में एकता पाई जाती है, क्योंकि यह विभिन्न जो संस्कृतियाँ हैं, चाहे बाह्य आक्रमणकारी हों, सामाजिक आंदोलन हुए हों, सभी को सभी को अपने अंदर समेटे हुए है और उसी आधार पर जो संस्कृति है वो निरंतर चली आ रही है। अगला है उदारता। जो हिंदू धर्म का सबसे बड़ा विश्वास है वो ये है कि हिंदू धर्म उदारवादी धर्म कहलाता है। परिस्थितियों के अनुकूलन की जो सामर्थ्य है और जो सहिष्णुता है, जो लचीलापन है, उसी के कारण हिंदू धर्म विश्व का प्राचीनतम धर्म है। और जो सभी श्रेष्ठ धर्म हैं, जो संत महापुरुष की शिक्षाएँ हैं, आज भी हिंदू धर्म में यहाँ स्वीकार की जाती है। इसलिए जो हिंदू धर्म को है वो सहिष्णुता का अक्षय कोश कहा जाता है। तो आज हम लोगों ने हिंदू धर्म की बात की, विशेषतः हिंदू धर्म के जो मूल्य, जो विश्वास हैं, जो व्यवहार है, उनकी उनकी चर्चा की और यह जानने का प्रयत्न किया कि किस प्रकार से हिंदू धर्म की विशेषताएँ हैं, किस प्रकार से हिंदू धर्म का महत्व है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।